Hello my dear friends, uh, class 11 mathematics unit 1 complex numbers exercise 1.1 के object 1 के ये तीन प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। सॉल्यूशन, जब भी हमारे पास आयोटा को पावर इवन हो, यानी 10, 20, 30, 40, 50, 60 या 28 और एनीथिंग एल्स, सो हम iota पावर 10 को अगर आप हाफ करें 5, 5 अगर आड है तो इसका जवाब आएगा माइनस वन, सिर्फ iota पावर 10 का। यहाँ हम इसको लिखते हैं इससे iota square whole power 5, same 2 times 5 into 10, और आयोटा स्क्वायर की value minus one power 5 is equal to minus one. So आगे आपको करके दिखाते हैं। और ये इंटू ये प्रोडक्ट की साइन है dot into bracket minus iota power और 12। सो ये माइनस बाहर निकालेंगे क्योंकि ये पावर 12 सिर्फ आयोटा को है। So minus one outside into iota power 12। ना आयोटा 12 को भी इस तरह लिखेंगे, आयोटा स्क्वायर पावर 6, और यहाँ पे आयोटा स्क्वायर की जगह माइनस वन पावर 5, क्योंकि आयोटा स्क्वायर की वैल्यू है minus one into minus one iota square whole power 6, क्योंकि यहाँ पे माइनस वन पुट करेंगे तभी हमने इसको ऐसे ब्रेक किया है। सो ये minus one power five, minus one को अगर आठ पावर है तो ये माइनस वन जवाब आएगा, minus one into minus one power six, minus one को अगर इवन पावर है तो ये 1 जवाब आएगा, minus one into minus one plus one, minus one को odd even power so plus one, so minus one dot minus same 1 into 1 1, minus into minus plus 1 times 1 that is 1. That is the solution of, uh, first question. Plus 1 you can write as 1. So इसका जवाब है क्वेश्चन नंबर 1 पहले का 1। iota पावर 10 था, यहाँ पे आप एक्स्ट्रा नॉलेज देख लें कि अगर आयोटा का पावर 10 है या आयोटा को पावर 12 है और iota पावर 20, सो आप ऐसा करें 10 को हाफ करें 5, सो 5 आड है तो माइनस वन जवाब आएगा। आयोटा को पावर अगर लेट सपोज 14, 14 का हाफ करें 7, 7 आड है माइनस वन आएगा। 12 को हाफ करें 6, 6 इवन है 1 जवाब आएगा। 20 को हाफ करें 10, 10 इवन है 1 जवाब आएगा। सो या आप कंफर्म कर सकते हैं।
सो क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। देखिए यहाँ पे minus iota power sixteen into bracket minus iota power six. अब यहाँ पे सिक्सटीन जो है ये कंप्लीट माइनस आयोटा को पावर है तो ये पॉजिटिव हो जाएंगे iota power सिक्सटीन। यहाँ पे ये minus iota power twelve, so सिर्फ आयोटा को पावर था, होल पावर नहीं था, तभी ये आयो माइनस वन हमने बाहर कॉमन लिया, लेकिन यहाँ पे पावर है ऊपर, यानी माइनस आयोटा को पावर है सिक्सटीन, सो ये पॉजिटिव पावर की वजह से ये हो जाएगा iota पावर सिक्सटीन माइनस ख़त्म हो जाएगा, और सेम इसका भी iota power सिक्स। सो इसके दो तीन तरीके हैं सॉल्व करने के, मैं आपको सब बताता हूँ। देखें यहाँ पे आप आ, ऐसे करें, iota पावर सिक्सटीन को सिक्स में ऐड कर लें, क्योंकि प्रोडक्ट जब बेस सेम होते हैं तो हम इसको ऐड कर सकते हैं। सिक्सटीन प्लस सिक्स तो iota power twenty two. So iota power twenty two can be written as iota square whole power eleven. Iota square की value minus one minus one power eleven, minus one को पावर आठ है, सो जवाब आएगा माइनस वन। या आपके पास डायरेक्ट मेथड ये है, iota power sixteen into iota power six. अब यहाँ देखें सिक्सटीन को आप हाफ करें, आठ, इवन है, जवाब वन, और आयोटा को पावर सिक्स, सिक्स को हाफ करें थ्री, तो three is odd, so minus one, one into minus one minus one, this is your answer. So question number last number three, iota power eleven into minus iota power fourteen. अब ये भी मैं ट्रिक के साथ आपको बताऊंगा। यहाँ देखें, यहाँ पे हम iota पावर इलेवन को लिखेंगे iota into iota power ten. जब भी आड पावर होगा आयोटा को हम इसको ऐसे ब्रेक करेंगे, और ये माइनस iota पावर फोर्टीन है, सो इवन पावर है, सो ये iota पावर फोर्टीन हो जाएगा। सही है। हम दो तीन तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। ये देखें, ये यहाँ पे आयोटा सेम, इसको हम लिख सकते हैं iota power ten plus fourteen twenty four, so iota same iota square whole power twelve, twenty four को, so iota into minus one whole power twelve, so minus one को पावर इवन, सो ये हो जाएगा one, one into iota, so answer is iota. या हम इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, iota पावर यहाँ से देखें, iota power ten into iota power fourteen, so iota into ten का हाफ करें, फाइव आठ है, माइनस वन, So iota power fourteen, fourteen का हाफ करें सेवन, आड है minus one, minus into minus plus iota into one into one same iota. So iota same iota answer.